नमश्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तूला रासी के महारासी फल के बारे में कि यह दिन तूला रासी वालों के लिए कैसा रहेगा किन कीन चीजों से इनको फायदा होगा और किन चीजों से और स्वास्तिकी महतपुन जानकारी इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुबरंग और सुबंग क्या है दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बहतर बना सके तो दोस्तों वीडि आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो चलि दोस्तों बात करते हैं कि कैसा रहेगा तूला रासी वालों के लिए आज का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आज आपके लिए पोजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आप खुद को लेकर कुछ नियम बनाएंगे और आपका कोई महत्पुन कार योजना के मुताबित पुरा हो जाएगा इसे आपको सुकुन मिलेगा युवाओं को अपने प्रोपेशनल पढ़ाहे में मेहनत के अनुशार शफलता मिलेगी लेकिन दोस्तों किसी भी काम में फोकस रहना बहुती जरूरी है जल्दवाजी और लापारवारी में लिये गए निरने गलत हो सकते हैं महिलाएं अपने मान शामान को लेकर ज़्यादा सजगर हैं संकोच में अतरित कारवार अपने उपर ना लें कारवारी विवस्ता बहतर बनी रहेगी और किसी वारी सज़स्ते के मारदर्शन में कोई महत्यपुन कार पुरा होगा इस्टाफ और कर्वचारी का ओचित सहयूग रहेगा नोकरी में अपना प्रोफेशनल बहतर तरीके से पूरा करने से अधिकारियों के भी शहरना होगी अपनी दिनचारिया को विवैसित रखना आपके व्यक्तित और स्वास्त को वहतर बनाने में सहय करहेगा बच्चों के भविशे को लेकर चले प्लानिंग को शाकार करने का आफसर मिलेगा आयके साधनों में भी मजबुती आयेगी दोस्तों ध्यान दखें कि अगर आज कोई विशेस निर्ने लेने जा रहे हैं तो उससे शमनत पूरी जानकरी आवशे शहित कर लें इसे आपको शफलता मिलेगी किसी सहरनी कारे की वज़े से समाज में मान शमान मिलेगा युआ का उतनाब दूर हो शकता है इसे अब मजबुत भी हो शकते हैं दोस्तों अनुकुल ग्रेस्ति बनी हुई है इस अनुकुल तका अधिक से अधिक लाव उठाने की कोशिश करें विद्याती अपने युगेता से कोई महत्वपुन उपलवदी हासिल कर सकते हैं दोस्तों आज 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 कोई रूका हुआ कार शफलता पुरूबक शंपन हो शकता है घर के वश्ता को और अधिक बहतर बनाने के लिए आपको शकारत में बदलाव लाने पर भी विचार्स भी मर्स करेंगे युगा को केरियर से समंदित कोई नया आफसर मिले तो तुरंट उस पर कार करें आपको अवश्य सफलता मिलेगी आज कुछ बहतर करने की उमंग वज्योस रहेगा और आप काम्याद भी होंगे दोस्तों आपने योजना को किर्याविंद करने का उत्तम शमे है आज आप जिस कारे में हाथ डालेंगे उसमें आपको उची सफलता भी हासिल होगी गर के बड़े लोड़ों के सानिदे में आपको अच्छा मारदर्सन मिलेगा चमें आपके लिए बहुती अनुकुल है आपकी आर्थी के जना से समदित कोई लग्च भली भूती होने वाला है यह समें बहतरिन उपलब्दियां सामने आएगी किस समंदि के साथ महत्यपुन मुद्दे पर विचार्ज भी मर्जपी होगा और उसके सकार्थ में परनाम भी शामने आएगे साथे साथ दोस्तों किसी नजदी की समंदि के साथ कोई मनमुटाब चल रहा है तो वह आज किसी वाइष्ट की मद सता से सांती पूर्ण तरीके से हल हो जाएगा किसी नजदी की मित्र यारिसिदार से मुलाकात रोजमर्रा के तनाव से भरे माहुर से रात देगी दिन अच्छा भी वितेगा दोस्तों जो काम पिछले काफी समय से रुक हुए थे वह आज अल्प प्रयास से ही पूरे हो जाएगे राइती तथा समाजी गतिविदियों में भी आपका वर्चस वरहेगा दोस्तों आज आपका भाग आपको कोई महतपुन उपलवदी देने वाला है इसमें आर्थी इस्ती भी बहुत ही बेहतर रहेगी अतर समय का उचीत सदुपियोग करें घर में भी अनुसासन तथा व्यवस्था बनाए रखने में आपका महतपुन योगदान रहेगा दोस्तों आज भागवान का आसिरवाद आपके बनी हुए है आपको भी काम करेंगे तो आपको अवसी सफलता मिलेंगे दिन की सुरात बहुत ही सुकुन भरी रहेगी कोई सुब समचार मिलने से मन परशन रहेगा घर को शवारने के लिए नई वस्तियों की खरिदारी होगी समारों में जाने का भी मोका मिलेगा दोस्तों आपको पिछले अच्छे करण परदान होने के कारण भगवान का आसिरवाद आपके बना हुआ है आज आप कोई भी शुब काम करेंगे तो आपको अवसी सफलता मिलेंगे दिन चारिया में भी कुछ अच्छानक बदलाब होगा जो की सकार्त में भी रहेंगे आज रोज महरा की दिन चारिया से हट कर उस समय आद्व आपको कॉलन में भी समय वित्लित करें कोई उल्जे वे कारे को वेवस्तित करने का प्रयास भी सफल होगा दोस्तों भगवान की किरपा से आज आपको कोई महतपुन उपलवधी मील सकती है जिसके करन दोस्तों आपके घर परिवार में खुसी वरा बतावरन रहेगा भावकता के वज़ा बहवारे नजरिया रखें करवी लोगों के साथ किसी खास मुद्य पर गंभीर और फाइदेमन विचार भी मर्स होगा युवां को केरेयर समंदी अच्छी जनकारी भी हासिल होगी दोस्तों समाजी गत्वा सोसाइटी समंदी गतिजियों में भी आपका योगदान देने से कोई बहतरिन अनुभग मिलेंगे पर्तिष्टा बढ़ेगी महतपुन काम पूरा होने से उमीद और आसाहें सफल रहेंगे किसी समारों में जाने का भी अबसर भी बन सकता है दोस्तों आपकी नेगेटिव की बात करें चोटी-चोटी बातों को लेकर मन में किसी भी तरह का वेवनस्य आने देन किसी भी परकार की आगाग मन को आस्तकईत रखें क्योंकि इसमें समय व्यर्थ होने की आलावा और कुछ नहीं हासिल होगा अपने व्यक्तिगत कारियों को पूरा करने में ही अपना ध्यान दें दोस्तों नकार्थ में परवर्ति की लोग आपके कार में वीगन डाल सकते हैं बेतरगा की सभी निने खुद ही लें आज आकरें ही कुछ आपसी मद्भेद हो सकते हैं दोस्तों इस समय भाई बहुनों से अपने रिस्तों को बहुत अधिक सम्हाल कर रखें किसी आर्थी मद्द करने की वज़े से आपका हाथ तंगी हो साएगा आज ज्यादा मेल मुलाकाद होने जैसे इस्ति दूर रहें दोस्तों अस्तावधान रहें कि कोई गलती जनकारी आपको भिम्रित कर सकती है अपने काल सेलीवा योजनाव को वेस्तित रूप से संपर्ण करने का प्रयाश करें जल्दवाजी के चकर में आप कुछ काम अधूरी भी छोड़ सकते हैं इसलिए कभी भी दोस्तों जल्दवाजी न करें दोस्तों इस समय रिस्क्दारों से समंधिग कुछ पूराने वाद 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 उच सकते हैं पन्तु हर समस्या का समधन बहुत ही वहबार पूसल तरीके से करें पेसे के लेंदेन समंदी को भी उधारी करना नुकसाएं दायक रहेगा दूस्तों किसी परकार की भी बात भी बात की सिती में ना उलजें दूसरों के मावने में हस्तेचे भी ना करें आने छेतरों में वैस्ता के साथ साथ घर की वैस्ता बनाए रखने में भी ध्यान रखें परिवार वालों की नाराज़गी हो सकती है दोस्तों वैब साथ की बात करें तो वैब साथ माहिलां को आज बहुत वैस्ता रहेगी आपको महनत के नतीजे भी मिलेंगे इसमें सरकारी नोकरी में महत्पुर्ण इस्ती बन सकती है दोस्तों मीडिया या ओनलाइन गत्तिवीदी दारा आपको बीजनेस समंधी नई जानकारी मिलेगी कारश्कल पर सांतीपुर्ण माहौल रहेगा कारश्कल में आपकी एककरता और उपस्ति अनुसासित बतावरन बना रहने के लिए जरूरी है बारी काम और आतरास्तेगीत रखना उचित रहेगा सरकारी गत्तिवीदियों में भी आपका बेहतरिन मुनापा होने की संभावना है दोस्तों आज व्यवसा समंदी गत्तिवीदियों में मेहनत करनी पड़ेगी परतिस सपर्दा का भी सामना करना पड़ेगा मुश्किल समय में किसी योग व्यक्ति की सला लेना उचित रहेगा दोस्तों आज सरकारी मामल में किसी से ना उल्जें वरना आप वेवजम मुसीवत में पढ़ सकते हैं दोस्तों वेवसाब में कोई भी पुंजी लगाएंगे तो भागवान की किरपा से आप सफल ही होंगे और नहीं तरकी भी हासिल करेंगे इसलिए प्रयासादरें दोस्तों आपको अवसी सफलता मिलेंगे वेवसाब गतिविदिया में सुधार समन्दी योजना पर अनुभवी इंसन का मारदर्सन मिलेगा पावलिट डिलिंग और एडवार टाजमेंट से समन्दी कामा में ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें क्योंकि अच्छा मुनाफा हो सकता है यो आपको रोजगार के भी उचित अवसर मिलेंगे दोस्तों आज आज आपको भगवान की किरपा से वेवसाब में अच्छे ओडर मिल सकते हैं जिसे आपकी मन पर भूलित रहेंगे और आपको खुश्यवरा बतावन रहेगा दोस्तों वेवसाइ में वेहतने ओडर हासिल होंगे किस राजनती अत्वा अनुभी वेक्ति की सलाव वा मदद आपके वेवसाइ को नई दिसा परदान करेगी सरकारी ओफिस में किसी परकार की राजनती चल सकती है आप सावधान रहें दोस्तों आज आपकी भागी की रेखा साफ दिखाई दे रहा है वेवसाइ की विस्ता समिंदे जो आपने योजना बनाई है इन्हें भली भोती करने का अनुकुल समय आ गया है दोस्तों मैं बात कर रहे थे हैं लव लाइफ की परिवारी तथा वेवसाइ गत्ती विदियों में वेहतर तालमिल बना रहेगा प्रेमी पिर्मिका को डेटिंग की अवसर मिलेंगे दोस्तों पती पत्नी एक दूसरे की भावना को शम्मान करें परिवार के साथ-साथ किसी धार्मि अनुस्थान जाने का भी अवसर मिलेगा गर का वतारों सुखद और सुधार्पूर्न बना रहेगे प्रेम् समंद में भी नजदिकिया रहेंगे दोस्तों परिवारी वतारों सुखद रहेगा प्रेमि प्रमिका के मद अहम आ जाने से समन खराप हो सकते हैं दोस्तों आप अपना प्रेमि से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं तो सावधान रहें दोस्तों सच्चा प्यार विश्वास से ही मिलता है जीवन साथी तथा परिवार के साथ कुछ समय बनरंजन और सोपिंग में वेतित करने से आप से समन्द में नजबिकियां और मधूरता आएगी प्रेम समन्द में भी निकड़ता बढ़ेगी दोस्तों आज आपके घर में शुखनामा महाल रहेगा आचाने किसी पुराने मित्र के मुलकात से सुखनामा यादें ताजा होगी दोस्तों आज आज आपके स्वास्त में ब्लड प्रेशल समस्या बढ़ सकती है लापारवय न करें दिनचरिया ववेस्तित रखें आपका स्वास्त ठीक रहेगा पर तो नकार्तमक विचारों को अपने अंदर ना उप्चन दें दोस्तों आज आज आपको अतिदिक कारपार की वज़े से ठकान और कमजोरी हावी रहेंगे सबके साथ आपना भी ध्यान रखना जरूरी है आपकी वज़स्ते दिनचरिया वे उत्तम रहन सहन आपको स्वास्त रखेगा इंफ्रिस सिस्टम में भी मजबूत रखने आपका स्वास्त ठीक रहेगा और तो तनाव जेसे इस्तेश से बचना जरूरी है सिर्दद रह सकता है दोस्ता असंतिलित खानपान की वज़से पेट खड़ाब रह सकते हैं गैस और एस्टडी की समस्या भी बढ़ सकती है इसलिए सावधान रहे है इसलिए आपकी तरकी को देखकर कोई सत्रू आपको परेशान कर रहा है अधी आपका कोई सत्रू है जिस भुजपत्र को एक सहत किड़ाब रहा है